साल 2018 बॉलीवुड के लिए काफ़ी यादगार और अच्छा रहा है। साल 2018 में 13 बॉलीवुड फिल्मों ने सिर्फ भारत में ही 100 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई की थी। लेकिन बॉलीवुड के तीनों खान सुपरस्टार्स के लिए साल 2018 कुछ खास नहीं रहा है। हालांकि Salman khan साल 2018 में भी भारत के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले सेलिब्रिटी थे, लेकिन उनकी फिल्म रेस तीन बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी थी। Salman khan द्वारा होस्ट किया जाने वाला reality TV show Bigg Boss की टीआरपी भी पहले जैसी नहीं रही थी। बॉलीवुड सुपरस्टार्स Shahrukh khan और आमिर खान की फिल्में साल 2018 की सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्मों में शामिल थीं। Shahrukh Khan starrer film Zero Bharat में 100 करोड़ रुपए की भी कमाई नहीं कर सकी है। Shahrukh khan की पिछली कुछ फिल्में भी भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी थीं। वहीं बॉलीवुड सुपरस्टार आमिर खान की फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान को भारत समेत चीन के दर्शकों ने भी नकार दिया था। चीन में आमिर खान की अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है। आमिर खान की पिछली फिल्म सीक्रेट सुपरस्टार भी भारत में औसत कमाई ही कर सकी थी। इन्हीं कारणों से आजकल लोग कह रहे हैं कि इन खान सुपरस्टार्स का समय अब खत्म हो गया है। हाल ही में बॉलीवुड निर्देशक रोहित शेट्टी से एक इंटरव्यू के दौरान पूछा गया था, क्या बॉलीवुड के खान सुपरस्टार्स का समय अब खत्म हो गया है? इस सवाल का जवाब देते हुए रोहित शेट्टी ने कहा कि ये तीनों ही सुपरस्टार्स पिछले करीब तीस सालों से फिल्मों में काम कर रहे हैं। रोहित शेट्टी ने कहा कि कभी भी किसी का समय खत्म नहीं होता है। जब किसी बड़े स्टार की एक दो फिल्में नहीं चल पाती हैं तो लोग ऐसी बातें करने लगते हैं। रोहित शेट्टी ने कहा कि ये तीनों आज भी बड़े स्टार हैं और ये तीनों ही अपनी कड़ी मेहनत से आज इस मुकाम पर हैं। रोहित शेट्टी ने कहा कि आने वाले समय में भी ये तीनों बड़े सुपरस्टार ही रहेंगे। दोस्तों, बॉलीवुड और मनोरंजन जगत की अन्य खबरों के लिए हमें लाइक और फॉलो जरूर करें।